लक्ष्मी को हरियाणा में लक्ष्मी बोलते हैं, तो लक्ष्मी नहीं लक्ष्मी, दादा लक्ष्मी मतलब लक्ष्मी चंद एक फोक आर्टिस्ट थे। 1903 में पैदा हुए थे, 1945 में मर गए। Only 42 years he lived. And उनको Shakespeare of Shakespeare of Haryana, Kabir Das of Haryana, Kalidas of Haryana कहा जाता था। उनको बहुत कमाल के आर्टिस्ट थे वो। उनकी लाइफ बहुत तकलीफों में रही, तो उसी की ये कहानी है। अभी ये पार्ट वन है और पार्ट टू अभी आएगा इसके बाद। अभी ये ढाई घंटे की फिल्म पार्ट वन में है।
हम कुछ गलत कह रहे तो क्षमा कर दीजिए। जब हरियाणा में फिल्में बनती हैं तो थोड़ा मसालेदार होता है, थोड़ा हटके होता है, थोड़ा वल्गरिटी होता है। इस सब के बीच में आपने जो एक मुद्दा पकड़ा और उसको ऐसा नहीं कि तीन दिन चार दिन नहीं, तीन महीने से ज्यादा देर तक वो हॉल में टिका रहा,
सौ दिन पूरा किया। और ये आपका अच्छा इम्प्रेशन जो है हरियाणा का बाहर यही है कि वल्गैरिटी है, ये है, वो है, लेकिन इस वक्त फिजा चेंज हो चुकी है और काफ़ी सारी फिल्में पगड़ी, सतरंगी और हमारी छोरियां छोरों से कम नहीं, सतीश कौशिक जी जिनकी डेथ हुई, उन्होंने उन्होंने प्रोड्यूस की हुई थी। और फिर ये हमारी दादा लक्ष्मी है, हरियाणा एक फिल्म बनी है, फौजा बन आ रही है, 1600 मीटर आ रही है। बहुत सारी फिल्में अभी अच्छी आ रही हैं, अच्छा सिनेमा है जिसको दादा लक्ष्मी को, पगड़ी को भी दुनिया ने पहचाना, दादा लक्ष्मी को और वास्ट रूप में पहचाना दुनिया ने। काफ़ी जगह पे 71 हो गया अभी अवार्ड पूरी दुनिया में जीत चुकी है ये फिल्म, और नेशनल अवार्ड भी ले चुकी है राष्ट्रपति से अभी विज्ञान भवन में 30 सितंबर को। तो हरियाणा की जो धरा है अभी चेंज हो चुकी है। तो मुझे आपकी ये बात अच्छी लगी कि आपने सच्चाई से बोला, क्योंकि YouTube में अगर हरियाणवी को कुछ सर्च करो तो वल्गैरिटी आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। बहू रानी, चंद्रावल, जरजोरू और जमीन, लाडो बसंती, ये हमारी जो लाडो, सिर्फ लाडो, सांझी, ऐसी ऐसी फिल्में दी हैं हरियाणा ने, गुलाबो, जिसका कोई जवाब नहीं है। लेकिन उसके बाद बहुत लंबा सूखा पड़ गया, अब फिर से जागृत हो गया है।
सर आपका गंगा जल में हमने देखा है, अपहरण में हम, हमने देखा है, लगान में भी हमने देखा है। ये सारे जितने सारे कमर्शियल फिल्में थी और आप रीजनल फिल्म में आके, ये हरियाणा नहीं बाकी सारे फिल्मों में आपने किया है, तेलुगु में भी किया है, साउथ में बहुत सारे।
तेलुगु तो अभी तमिल चल रही है मेरी।
तो ये इस सब दौरे में, मतलब इस सब इसके बीच में आपने हरियाणवी फिल्म को चुना और उसको अपलिफ्ट करने के लिए, एक सामने लाने के लिए, एक रिवोल्यूशन है सर।
बिल्कुल, ये बहुत कम है लोग, कम क्या मुझे कोई नहीं दिखाई देता कि अपने बड़ी बड़ी करोड़ों रुपए का लालच छोड़ करके, बड़ी बड़ी फिल्में छोड़ के, स्टारों के साथ फिल्में छोड़ करके आप हरियाणा में नए नए लोगों के साथ कर रहे हो। लेकिन आप देखिए ना, अब जब रिजल्ट आया है तो कितना खुशी हो रहा है। छह साल की मेहनत जो है आज अच्छा लग रहा है।
छह साल में आपने कोई भी फिल्म बाकी
नहीं नहीं किया मैंने। ऐसे मैं घर कैसे चलाऊंगा, खाना कहाँ से खाऊंगा, परिवार को कैसे पालूंगा। छह बीच बीच में किया है मैंने, और एक फिल्म किया, फिर पैसा आ जाता था, फिर खाली मैं फिर इसमें लग जाता था हरियाणा में। फिर एक फिल्म में करता था, फिर पैसा आ जाता था, फिर हरियाणा में लग जाता था, फिर फिर खत्म होने वाला होता था, फिर एक फिल्म कर लेता था। ऐसे करके मैं करता रहा हूँ बीच बीच में, लेकिन मैक्सिमम कंसंट्रेशन मेरा हरियाणा रहा है छह साल से, सो 2016 से।
सर, बड़े स्टार खान वगैरह के, के साथ फिल्म करने के बाद ये फिल्म ज्यादा आपको सेल्फ सेटिस्फेक्शन कहाँ मिल रहा है?
सेल्फ सेटिस्फेक्शन तो नो डाउट अबाउट it दादा लक्ष्मी में ही मिला है सबसे ज्यादा आज तक। किसी और फिल्म ने इतनी सेटिस्फेक्शन नहीं दी है, चाहे वो कोई भी किसी भी तरीके की आर्ट रही हो, डायरेक्शन हो, एडिटिंग में भी मैंने साथ दिया, म्यूजिक में भी मैंने साथ दिया, मैंने हेल्प करवाया, मतलब मैंने, क्योंकि मेरा विजन था, I was the captain, तो मुझे ही कैसे क्या चाहिए मेरे दिमाग में था, कैमरामैन को भी, सबको। तो ये जो चीजें हैं सबसे ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री मेरे लिए ये फिल्म रही है आज तक की। इसमें इसके अलावा चाहे लगान हो चाहे गंगा जल हो, सेटिस्फैक्शन के नाम पे सबसे बड़ी दादा लक्ष्मी।
सर, यशपाल जी जब फिल्म शुरू कर रहे थे सोचा था सौ दिन से ज्यादा इसको लोग देखेंगे, हॉल में टिका रहेगा?
नहीं, मुझे तो छह महीने का लगा था कि छह महीने से पहले कहीं हिलने वाली नहीं है, लेकिन वो जल्दी हिल गई। लेकिन वो हमारी ही कमजोरी है कि हम उसको, मैं भी प्रमोट नहीं कर पा रहा हूँ, जा नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि मेरे खुद के मेरे जो कमिटमेंट हैं पहले की, वो सारी मुझे करनी पड़ रही है इन दिनों। तो मैं, अगर मैं हरियाणा में रहता तो मैं छह महीने आराम से चला सकता था, अगर मैं प्रमोट करता रहता फिल्मों को, उसको ना सिनेमा घर में जा जा करके या कॉलेजों में स्कूलों में जा करके, तो चला करा पचास एक चालीस एक दिन तो किया, लेकिन उसके बाद फिर मेरी कमिटमेंट थी तो मुझे निकलना पड़ा।
मिट्टी से जुड़ा हुआ कुछ अभिनेते अभिनेता अभी जो बॉलीवुड में हैं उनमें से आप हैं, एनएसडी से पास आउट हुए, बाकी वो जो सफर था उसके ऊपर।
नहीं, बहुत लोग हैं जो अच्छा काम, मैं आपके उड़िया में आया हूँ, उड़ीसा में आया हूँ, तो मैं उड़िया की बात करूँ, मनोज मिश्रा बहुत अच्छा काम कर रहा है और हमेशा उस, उसने एक फिल्म भी डायरेक्ट एक्ट किया उसमें मेन, जो अभी शायद रिलीज होने वाली है, उसमें मैंने भी एक गेस्ट अपीयरेंस किया है, बहुत अच्छी फिल्म, अतुल कुलकर्णी भी है उसमें। तो वो कोई एक ब्लास्ट हुआ था शायद, उसके ऊपर बेस है, पटनागढ़ ब्लास्ट, उसके ऊपर बेस है वो फिल्म। तो मेरा गेस्ट अपीयरेंस ज़्यादा नहीं है, लेकिन रीजनल सिनेमा में अभी मनोज मिश्रा बहुत अच्छा काम कर रहा है और भी कई जगहों पर कई लोग, जैसे राजेश टच रिवर आ रहा है अभी आज ही, तो वो तेलुगु में बहुत अच्छा काम कर रहा है। तेलुगु में साइनाइड करके एक फिल्म भी बनाने वाला है जिसमें मैं लीड रोल करने वाला हूँ। और अभी मेरी तमिल फिल्म एक चल रही है। तमिल फिल्म इतनी सुपरहिट हो चुकी है, वहाँ इतनी चर्चा में है कि रजनीकांत, सीएम सब देख रहे हैं। और मलयालम केरला में रिलीज हो रही है, आंध्र में रिलीज होएगी, कर्नाटक में रिलीज होएगी, और तेलुगु में दोबारा बनेगी, हिंदी में दोबारा बनेगी। इतना उसका वो जलवा मतलब इस वक्त तमिलनाडु में फैल चुका है। उसके जो रिव्यूज जो आ रहे हैं वो भी बवाल आ रहे हैं। मैं हिल गया हूँ। एंड बाई चांस शशि कुमार और मैं मेन रोल में है उसमें, और एक प्रीति इसरानी करके लड़की है, कमाल की एक्ट्रेस है। तो इस तरीके से ये सारे रीजन हैं, रीजन है, री, हर रीजन में बहुत बढ़िया काम हो रहा है। और आपको थोड़ा सेक्रीफाइस तो करना पड़ेगा, ऐसा नहीं हो सकता।
Sacrifice sir in the sense of money और एनीथिंग?
देखिए, मनी का नहीं होता, सबसे ज्यादा टाइम का सेक्रीफाइस होता है। And time is money. If I'm spending time and I'm not giving time to Amitabh Bachchan's film and Shah Rukh Khan's film, and if I'm not giving time, so it's a loss of money, obviously. So, uh, जो भी है लॉस है, लेकिन आपको तो सेक्रीफाइस तो करना पड़ेगा और वो बहुत जरूरी है, क्योंकि ये कंसंट्रेशन के साथ नहीं तो पब्लिक क्या कहती है, वहां के लोग क्या कहते हैं, ये बॉम्बे से लूटने आया है, हाँ चला जाएगा, ये भाग जाएगा, इसको कुछ नहीं।
सिर्फ फिल्म करेगा चला जाएगा।
लेकिन अब ये इतना टाइम तो देना पड़ता, कम से कम पांच साल छह साल तो देना चाहिए। फिर अब मैं अब मैं आराम से बॉम्बे में जाके अपना काम कर सकता हूँ जो मैंने छोड़े हुए हैं। अब मैं कर रहा हूँ, जब वेब सीरीज कर रहा हूँ, फिल्में कर रहा हूँ।